Hello friends, welcome to this new lesson. तो अभी मध्य प्रदेश के हम एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं, सेकंड लेसन है ये, ठीक है। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, where is Kathiawar sanctuary located? तो ये आपकी अलीराजपुर में है, ठीक है। मैप में भी आपको बता देता हूँ। तो ये आपका इधर आपका अलीराजपुर है, ठीक है। नीमच, मंदसौर, रतलाम, झाबुआ और अलीराजपुर, ठीक है। गुजरात बॉर्डर टच है, तो आपको ये ध्यान रखना है, Kathiawar sanctuary is not just located in Madhya Pradesh, लेकिन ये राजस्थान और गुजरात में भी है, ठीक है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है आपका, where is Mayur sanctuary located? अच्छा है, ध्यान रखना आप, I am not sure कि ये बन गई है या प्रपोज्ड है, पर आपको ये लोकेशन पता करनी है इसकी। तो जो मयूर सेंचुरी है आपकी वो है झाबुआ में, ठीक है। तो यहाँ नाम से ही आपको पता लग रहा है मयूर पिकॉक, ठीक है, हमारा जो नेशनल बर्ड है, ठीक। मध्य प्रदेश का स्टेट बर्ड क्या है? स्टेट बर्ड कौन सा है हमारा? दूधराज, ठीक है, जिसको हम paradise, Asian paradise fly catcher भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, झाबुआ में आपको ये पता होगा कि झाबुआ में जो कड़कनाथ चिक, चिकन है वो भी यहीं से ओरिजिन होता है, जिसको जीआई टैग भी दिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि रानी ताल क्रिकेट स्टेडियम कहाँ पे है? तो रानी ताल जो क्रिकेट स्टेडियम है आपका भोपाल में है, ठीक है। भोपाल में एक स्टेडियम और भी है, तात्या तोपे। ग्वालियर में एक स्टेडियम है रूप सिंह स्टेडियम, जहाँ पे सचिन तेंदुलकर ने फर्स्ट डबल सेंचुरी लगाई थी, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, किसने ये शुरू कैंपेन शुरू किया है इंतज़ार आपका टूरिज़्म को बूस्ट करने के लिए? तो इंतज़ार आपका अभी जुलाई मंथ में ही किसने शुरू किया है? मध्य प्रदेश ने शुरू किया है। अच्छा, हमारे अभी टूरिज़्म एम्बेसडर कौन है? टूरिज्म एम्बेसडर हमारे जो बनाए गए हैं वो एक्टर बनाए गए हैं गोविंदा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, किस तारीख को, ये देखो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है इसलिए मैंने स्पेसिफिक डेट पूछी है। तो किस तारीख को जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने रीवा में एक ultra mega mega solar project शुरू किया?
स्पेसिफिक डेट इसलिए पूछी है क्योंकि इसका रिलेवेंस भी है, ठीक है, नहीं तो ऐसे नहीं पूछते, बहुत बड़ा इवेंट है। साढ़े सात सात सौ पचास मेगावाट का प्लांट है और सेंट्रल इंडिया में सबसे बड़ा है, मध्य प्रदेश में ये सबसे बड़ा होगा। और इसमें एक ख़ास बात है कि ये दिल्ली मेट्रो से इसने जो है पहले ही बात कर ली है, तो ये उसको पावर सप्लाई भी करेगा, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो 11 जुलाई को ये शुरू हुआ, इनॉग्रेट किया गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन, कौन सी स्टेट है जिसने एक अनप्रेसिडेंटेड नियोनेटल मोर्टेलिटी में इंक्रीज, नियोनेटल मोर्टेलिटी क्या होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल कि आपके यहाँ अगर हंड्रेड सौ बच्चे पैदा हुए और उसमें 28 दिन से पहले मान के चलो 11 बच्चों की डेथ हो गई, तो उस स्टेट का जो नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट होगा वो हो जाएगा 11%, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं नियोनेटल मोर्टेलिटी। तो मध्य प्रदेश ने हमारे लिए ये दुख की बात है कि मध्य प्रदेश ने अभी जो नेशनल हेल्थ मिशन होता है उसमें सर्वे होते हैं, तो उसमें मध्य प्रदेश का जो नियोनेटल मोर्टेलिटी रेट आया वो कितना आया है, 11.5%। मेंस में भी आप ये फैक्ट लिख सकते हो, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और जो हमारा देश का एवरेज है नियोनेटल का वो कितना है, 7.5%, तो देश की एवरेज से भी ज़्यादा हो गया, ठीक है। तो हेल्थ फैसिलिटी और दूसरे रीजन्स हैं इसके। अच्छा, ये बहुत बढ़िया है question, state livestock and poultry development corporation कब बनी, व्हेन आएगा, सॉरी 1982 में बनी। लाइव स्टॉक मतलब जो भेड़ बकरी जिनको हम पालते हैं और जो हमें प्रोडक्ट देती हैं और लेबर जिनसे हम काम भी लेते हैं, वो सब लाइव स्टॉक में आते हैं। 1982 में हुआ था और ये हैं आपके भोपाल में, ध्यान रखना है। ये क्वेश्चन है लिटरेचर का, तो who among the following compose the story एक टोकरी भर मिट्टी, तो एक टोकरी भर मिट्टी लिखी है माधव राव जी सप्रे ने, और ये इनका जो जन्म स्थल था वो कहाँ है, दमोह में है, दमोह की किसी विलेज में है। आ, अगर आपको विलेज का नाम मिले तो आप प्लीज़ कमेंट में मेंशन करना, बाकी मुझे जितना पता है वो उनका बर्थ जो प्लेस है वो कहाँ है, दमोह में है, ठीक है। शरद जोशी के बारे में आपको मैंने पिछले लेसन में भी बताया था कि ये उज्जैन से, उज्जैन में इनका जन्म हुआ था। इन्होंने छोटी सी बात मूवी और जीप पर सवार लिया, लापतागंज एक सीरियल है, तो उससे ये सब रिलेटेड है इनसे। अगला क्वेश्चन है कि state institute of agriculture extension and training State Institute of Agriculture Extension and Training, इसको जो ऐसे लिखते हैं S I A E T, CIAT. तो ये जो है कहाँ पे है? तो ये आपका भोपाल में है। 2006 में बना था ट्रेनिंग देने के लिए, ठीक है, जो जिससे कि फार्मर्स को फ़ायदा हो, तो प्राइवेट प्लेयर्स को भी देता है ये, जो आपके दूसरे सेल्फ हेल्प ग्रुप होते हैं उनको भी ट्रेनिंग मिलती है। तो ये बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है। अभी जो हमारा लक्ष्य है कि 2022 तक हमको फार्मर्स की इनकम को डबल करना है, ठीक है, डबल करना है, तो ये उसमें ये हेल्पफुल है, ठीक है। भोपाल में है, 2006 में बना था, ध्यान रखना है। अहू खाना बुरहानपुर में किसने बनाया? तो who built Ahu Khana in Burhanpur? तो देखो क्या है यहाँ पे, ये सब ये आपको ध्यान रखना है, शहजादा डेनियल। तो शहजादा डेनियल कौन थे? जो अकबर थे, अकबर के बेटे थे। तो अकबर के एक बेटे तो आपके जहांगीर भी थे, ठीक है। और जहांगीर के जो भाई थे वो कौन थे? डेनियल थे। और ये डेनियल जो थे आपके गवर्नर थे, कहाँ के? ये गवर्नर थे आपके बुरहानपुर के, ठीक है। और इन्होंने ही अहू खाना बुरहानपुर में बनाया था। आपको अगर पता हो तो जो आपके, जैसे हम यहाँ पे पढ़ते हैं बाबर, बाबर के बाद अकबर, हुमायूं, देन अकबर, जहांगीर, शाहजहाँ, ठीक है। तो इस शाहजहाँ की जो बेगम थी, ठीक है, मुमताज़, जिनके लिए ताजमहल बनाया गया था, तो मुमताज़ की डेड बॉडी बुरहानपुर में रखी गई थी, उसके बाद वो ताज वहाँ पे गई आगरा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और बुरहानपुर में अगर आप कभी जाएंगे घूमने तो वहाँ पे एक जगह है दरगाह, दरगाह हकीमी, तो ये बोरा समाज का तीर्थ स्थल है। आप अगर कभी जाएंगे बुरहानपुर तो ये जग, इस जगह पे ज़रूर जाइएगा, ठीक है। Last question, same question repeat हो गया, ठीक है। उकाना बुरहानपुर, तो शहजादा, अच्छा अभी रिपीट हो गया तो आपको एक बात और बता देता हूँ मैं, मुग़ल हिस्ट्री के बारे में बता देते हैं। तो मुग़ल हिस्ट्री में आपको बताया बाबर, देन आपका हुमायूं, फिर आपके आए अकबर, और अकबर के बाद आपका जहांगीर, फिर आपका शाहजहाँ, और शाहजहाँ के बाद आए आपके औरंगजेब, ठीक है। तो शहज़ादा जो शाहजहाँ के जो एक बेटे तो औरंगज़ेब थे और एक और बेटे थे दारा शिकोह। दारा शिकोह के बारे में कहा जाता है कि ये देखो, ये औरंगज़ेब और दारा शिकोह बिल्कुल अपोजिट पर्सनालिटीज़ थी। दारा शिकोह थे टॉलरेंट, ठीक है, सहनशीलता थी इनमें, हर धर्म का सम्मान करते थे। इन्होंने कितने हिंदू ग्रंथ थे जिसको पर्शिया में लिखा, ठीक है। तो ये तो औरंगज़ेब इसके बिल्कुल अपोजिट, ये थे कट्टर, कट्टरपंथी में विश्वास रखते थे, ठीक है। जिंदा पीर इनको कहा जाता था, युद्ध को, युद्ध कौशल में पारंगत थे, ठीक है। दारा शिकोह ऐसे नहीं थे। तो ये आपको मैं कहानी इसलिए बता रहा हूँ because Dara Shikoh के बारे में ऐसा कहा जाता है कि ये भारतवर्ष के लिए बुरा हुआ कि दारा शिकोह उसके सुल्तान ना बने। दारा शिकोह के लिए बुरा नहीं हुआ, दारा शिकोह इतने अच्छे इतिहासकारों ने दारा शिकोह को इतना अच्छा बताया है कि ऐसा माना जाता है कि दारा शिकोह का भारत का सुल्तान ना बनना भारत के लिए बुरा हुआ, ठीक है। और इनके बीच में युद्ध भी हुआ था औरंगज़ेब और दारा शिकोह के बीच में, ठीक है। तो शाहजहाँ को तो औरंगज़ेब ने बंदी बना लिया था और जो औरंगज़ेब और दारा शिकोह के बीच में युद्ध हुआ तो दारा शिकोह नहीं जीत पाए, इनके साथ धोखा भी हुआ, ठीक है। अफ़गान के एक सरदार ने इनके साथ धोखा किया। तो अगर ये सुल्तान बनते, ये एम्परर बनते भारत के औरंगज़ेब की जगह, तो डेफिनेटली इतिहास कुछ और होता, ठीक है। अगर आपसे कोई पूछे कि आप ऐसे कुछ इंसिडेंट बताएं जहाँ पे वो अगर वो ना होता और कुछ, कुछ और होता और इतिहास ही बदल जाता, तो मेरे हिसाब से उसमें से ये एक इंसिडेंट था जिसको मैं हमेशा ध्यान रखता हूँ कि दारा शिकोह जो है वो सुल्तान ना बन के औरंगज़ेब सुल्तान बन गया, ठीक है। तो ये आजकल आपको प्लीज़ कमेंट करें, आप फीडबैक दें अपना, जिससे और अच्छा हम कर सकें। Okay, thank you so much.